मुक्तार अंसारी की मौत के बाद एक ऐसे सामराज्य कांत हुआ जिसके शुरुवा थी क्राइम के दुनिया से खुए थी लेकिन मुक्तार अंसारी के बाद कई सवाल उठे कि आखिर मुक्तार अंसारी की मौत कैसे हुई उनका परिवार जो है लगातार इस बात को लेकर कहता रहा कि slow poison यानि कि धीमा जहर देने की वज़े से मुक्तार अंसारी की मौत हुई लेकिन आज ही जब मुक्तार अंसारी के post-mortem report सामने आई तो उसके बाद हर चीज क्लियर हो गई कि आखिर कैसे shock की वज़े से यानि कि heart attack आने की वज़े से ही जो है मुक्तार अंसारी की मौत हुई जिसके बाद उन सभी बातों पर पूरी तरीके से पूर विराम लग गया है चाहे वो तमाम राजनेता हो या खुद उनका परिवार हो जो इस बात को लेकर आरोप लगा रहा था कि मुक्तार अंसारी को जो है जहर दिया गया लेकिन हमने देखा कि आखिर मुक्तार अंसारी की मौत के बाद किस तरीके से उनके जनाजे में हज़ारों की भीढूमरी वहाँ पर पुलिस को धक्का मुकी करने पड़ गई पुलिस लगातार माइक से इस बात के अनाउंसमेंट कर रही थी कि लोग जो है शान्ती बनाए रखें लेकिन बावजुद इसकी वहाँ पर इस्तती जो है आउट अफ कंट्रोल होती हुए नजर आई और इसलिए वहाँ पर नारेबाजी जब की गई तो पुलिस न साफता और पर कह दिया कि देखिए ड्रोन के जरीए जो है लोगों के वीडियोस रिकॉर्ड किये जा चुके हैं तो अब कोई भी नहीं बचेगा लेकिन इन सब के बीच में हर किसी की नजर जो है वो एक शक्स पर थी और वो थी आफशा अंसारी यारे कि मुक्तार अंसारी की पत्मी हर कोई सोच रहा था कि शायद आफशा अंसारी जो है वो मुक्तार अंसारी के जनाजे में ज़रूर पहुचेंगी पिष्ले एक साल सिलापता है और जहर सी बात है कि पती की मौत के बाद उनके अंतम सफर में जो है हर किसी को इस बात की उम्मीति की शायद जो है इस बार आफशा अंसारी नज़र आएंगी लेकिर आज हम आपको इस वीडियो के जरी ये बताते हैं आफशा अंसारी जो है वो कौन है मुकतार अंसारी के परिवार में कौन कौन है और कैसे जो है इस क्राइम वर्ड की शुरुवात कुई थी देखे जब से पहले हम बताते हैं कि देखे 2022 का वो वक्त 2022 में अफशा के खिलाफ गैंग्स्टर आक्ट लगा दिया गया था 75,000 से भ कुली तक में छापे मारी की गए लेकिन बावजूद इसके अफशा अंसारी के बारे में अब तक कोई भी सुराग पुलस के हाथ नहीं लगा है इतुना ही नहीं देखे मुकतार की पत्नी पर कोट में ना पेश होने और जमानत ना कराए जाने के बाद 25,000 का अतरिक तिनाम की बात करते हैं क्योंकि ये एक ऐसी विरासत है अपरादिक विरासत जो कही ना कई पीडियो दर पीडियी जो है वो आगे बढ़ती चले गए मुक्तार अंसारी के बेटे यानि कि अब्बास अंसारी फिलाल जेल में बंद है वो अब्बास अंसारी जो हाई कोट से लेकर सुप्रीम कोट तक इस बात की गुहार लगाते रहे कि वो अपने पिता के अंतिम सफर में शामिल खोना चाते हैं लेकिन कोट ने उन्हें इजासत नहीं दी वो पैरोल पर चाते थे कि बाहर आना लेकिन कोट ने उन्हें इजासत नहीं दी सेक्यॉरिटी रीजन्स की वज़े से साफ मना कर दिया गया इतना ही नहीं अब्बास अंसारी के उपर साथ केस दर्ज है मुक्तार के छोटे बेटे अगर हम उमर अंसारी के बात करें तो उन पर जालसाजी अवैद कबजे के आरोप है और वो भी अब भी फरार चल रहा है मुकतार की बहुयाने की निखत अंसारी की बात करें तो उन पर पती को जेल से भगाने उसको सुख सुवधाय उपलब्ध कराने का रूप है और इस खाला कि उसके बाद वो है लगबद छे मैने वो जेल मेरे फिलाल वो जमानत पर बाहर है मुकतार के बड़े भाई की बात करें अफजाल अंसारी के खिलाफ आधा दर्जन के इस दर्ज है हाला कि इस बार उन्हें समाजवादी पाटी के तरफ से टिकट दिया गया और ये कहा भी जा रहे कि उनका मुकाबला माफिय डॉन ब्रिजेश स्ंग से हो सकता है अफजाल को गाज़िपूर से टिकट दिया गया है और दिखेए गाज़िपूर में हम ने देखा कि किस तरीके से मुक्तार अंसारी को सुपुर्द देखा किया उन्हें वही पर दफनाया गया क्योंकि इस यही वो गाज़ेपुर जगा है जहां से इस अंसारी परिवार की जो है अपरादिक दुनिया के शुरुआत हुई थी अब ऐसे में हर कोई इस बात को ढून रहा है कि आखिर अफशा अंसारी के बारे में क्या कोई बिसबूत हाथ लग पाएगा या नहीं लग पाएगा